जी हाँ स्टूडेंट्स, आज ही के डेट का सबसे पहले डेट देख लो ऊपर में। डेट कितना है? 27 मई 2024, यानी कि आज ही के डेट का इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन है एग्जामिनेशन डिपार्टमेंट का। ध्यान से बातें को सुन लीजिएगा, नहीं तो अगर आप लोग सीए का एग्जाम सितंबर 24 में दे रहे हो तो आपका एडमिट कार्ड रिलीज नहीं होगा। ये नोटिफिकेशन सबसे पहले जान लेते हैं किसके लिए है, तो सीए फाउंडेशन सितंबर 24 में जो भी बच्चे एग्जाम दे रहे हैं उन बच्चों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन है। अब आपके स्क्रीन पे शो कर रहा होगा, उससे पहले आपके मन में जो डाउट आ रहा होगा ना वो क्लियर करते हैं। अब डाउट आएगा इसके रिलेटेड क्या हो रहा है कि एग्जामिनेशन डिपार्टमेंट की तरफ से आपको मैसेज जा रहा है। अब बच्चे के मन में डाउट आएगा मेरे पास मैसेज नहीं आया क्या करें, मेरे पास ऐसा कोई नोटिफिकेशन नहीं आया क्या करें। कुछ करने का जरूरत नहीं है, मैसेज आया मेल आया नहीं आया इससे मतलब नहीं है। अब ध्यान से बातें को सुन लीजिएगा। दिक्कत यह है ना कि आपके पास मैसेज जाए नहीं जाए इससे कोई फर्क ही नहीं पड़ता है। अब ये नोटिफिकेशन क्या कह रहा है, नोटिफिकेशन ये कह रहा है कि अगर आप लोग सीए फाउंडेशन का एग्जाम सितंबर 24 में देना चाहते हो और फाउंडेशन कोर्स का रजिस्ट्रेशन करते समय, अब मैं आपको याद होगा कि आप जब भी सीए फाउंडेशन कोर्स का रजिस्ट्रेशन किए होंगे, उसका रजिस्ट्रेशन करते समय क्या आपने क्लास ट्वेल्थ का मार्कशीट अपडेट कर रखा है? जवाब होगा हाँ अपडेट कर रखा है, तो रिलैक्स रहो। अपडेट नहीं कर रखा है तो अपडेट कर दीजिए बच्चों, लास्ट डेट आ चुका है। मैंने क्या बोला था, जैसे ही नोटिफिकेशन आएगा सबसे पहले Chartered Studies, तो इस न्यूज को भी सबसे पहले Chartered Studies प्रोवाइड कर रहा है। इस बात पे तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, लेट नाइट आपके लिए काम कर रहे हैं तो बच्चों वीडियो को शेयर कीजिए। क्या है नोटिफिकेशन में, इसके बारे में एक बार फिर से डिटेल में थोड़ा सा जान लेते हैं। इस नोटिफिकेशन में यही है कि अगर आपका क्लास ट्वेल्थ का मार्कशीट या नहीं तो क्लास ट्वेल्थ का एडमिट कार्ड। अब आपके सबसे पहले मन में सोचना, क्या मेरे पास क्लास ट्वेल्थ का आज के डेट में मेरे पास मार्कशीट है या नहीं तो 25 जुलाई तक मेरे पास क्लास ट्वेल्थ का मार्कशीट आ जाएगा। अपने मन से ये डाउट हटा दो, ओरिजिनल नहीं है इंटरनेट वाला है। बच्चों अगर ओरिजिनल को, अगर आपके पास इंटरनेट वाला, माफ करना, तो अगर उसको सीए से अटेस्ट करवा लोगे या नहीं तो स्कूल कॉलेज प्रिंसिपल से, तो वो ओरिजिनल का ही काम करता है। आपको अपडेट कर देना, ऐसा नहीं कि जब ओरिजिनल आएगा तो दोबारा से करना पड़ता है। नहीं बच्चों, दोबारा से नहीं करना होता है। अगर आपके पास इंटरनेट वाला मार्कशीट है तो उसको या तो स्कूल कॉलेज प्रिंसिपल से अटेस्ट करवा लीजिए या नहीं तो किससे, सीए से अटेस्ट करवा लीजिए। अटेस्ट जैसे करवाओगे ना तो वो ओरिजिनल का काम कर जाएगा और आप एसएसपी पोर्टल पे अपडेट कर दो। अगर नहीं है क्लास ट्वेल्थ का मार्कशीट, ना ही इंटरनेट वाला है ना ही ओरिजिनल है, लेकिन आपको फाउंडेशन का एग्जाम सितंबर 24 में देना, इस करना क्या होगा, अगर आपका कभी ट्वेल्थ का मार्कशीट अपडेटेड नहीं है, ना ही एडमिट कार्ड अपडेटेड है, तो ट्वेल्थ का मार्कशीट अपडेट कर दो। ट्वेल्थ का मार्कशीट भी नहीं है आपके पास तो क्लास ट्वेल्थ का एडमिट कार्ड होगा, उसको अपडेट कर दो। अब बच्चे के मन में डाउट आएगा कि मेरे पास दोनों नहीं है, 25 जुलाई तक भी नहीं आएगा, आखिरी डेट है 25 जुलाई 2024, यानी कि 25 जुलाई तक आप लोगों को अपडेट करना पड़ेगा। अब, अब आपके मन में डाउट आएगा कि मेरे पास दोनों नहीं है, क्या हम एग्जाम दे सकते हैं सितंबर 24 का? नहीं दे सकते बच्चों।
सिंपल सा बात है, नहीं दे सकते। अगर आप अपडेट नहीं करोगे क्लास ट्वेल्थ का मार्कशीट या नहीं तो क्लास ट्वेल्थ का एडमिट कार्ड, आप लोग एग्जाम फॉर्म भी फिल कर सकते हो, सितंबर का एग्जाम फॉर्म भी फिल कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन जिस समय सीए फाउंडेशन सितंबर 24 का एडमिट कार्ड आएगा ही नहीं आप लोगों को, जो बच्चे क्लास ट्वेल्थ का मार्कशीट या नहीं तो एडमिट कार्ड नहीं अपडेट किए होंगे उनका नहीं आएगा। जो बच्चे ऑलरेडी कर चुके दोबारा नहीं करना, रिपीटर को नहीं करना, रिपीटर कर चुके हैं तो रिपीटर ऐसे होंगे सोए होंगे और वो लोग पहले नहीं कभी किए थे तो उनको भी करना है, ये चीज याद रखना है बच्चों। और हाँ, एक बार फिर से नोटिफिकेशन आपके स्क्रीन पे शो कर रहा है, आज ही का डेट का है, इसीलिए ये Breaking News है और वीडियो को शेयर करो, इतनी लेट नाइट अपडेट कर रहे हैं आपके लिए, तो प्लीज बच्चों सपोर्ट करो Chartered Studies को, शेयर करो। चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना। एक गलती जो आप लोग करने वाले हो कि एग्जाम फॉर्म जब ओपन होगा सितंबर 24 का, live demo video Chartered Studies ला देगा, उसको देखने के बाद ही एग्जाम फॉर्म फिल करना है। एक रिक्वेस्ट है, क्यों? क्योंकि 4 सालों से सबसे पहले Chartered Studies करते आ रहा है, तो कभी हार नहीं मानेगा, लाइव डेमो वीडियो लाएगा, उसको देख करके आप लोग फिल कीजिएगा। बहुत सारे बच्चे तरह तरह के बहुत सारे लोग आ गए एग्जाम फॉर्म फिलिंग वीडियो, उनको पढ़ाना लिखाना होता नहीं है अपने चैनल पे, तो ये सब काम करने लगे हैं Chartered Studies को देख करके। तो करो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। पुराना वीडियो अपलोड कर देते हैं, Chartered Studies का स्क्रीनशॉट लेकर के बना देते हैं, ऐसे काम नहीं चलेगा। Chartered Studies सबसे पहले सब कुछ करता है, बस आप लोग ऐसे सपोर्ट करते रहो। एक चीज बच्चों बताना भूल गए, जिन बच्चों को क्लास ट्वेल्थ का एडमिट कार्ड अपडेट करना है, कैसे अपडेट करना है एसएसबी पोर्टल पे, मैंने वीडियो बना रखा है, वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जिन बच्चों को क्लास ट्वेल्थ का एडमिट कार्ड अपडेट करना है, कैसे अपडेट करना, मैंने वीडियो बना रखा है, वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एक और डाउट आ सकता है, जो बच्चे क्लास ट्वेल्थ का एडमिट कार्ड अपडेट कर रहे होंगे उनके मन में होगा कब हमें क्लास ट्वेल्थ का मार्कशीट अपडेट करना होगा। आप क्लास ट्वेल्थ का एडमिट कार्ड अपडेट करके सीए फाउंडेशन सितंबर 24 के एग्जाम में अपीयर करो। जब रिजल्ट आ जाएगा सीए फाउंडेशन का, इंटरमीडिएट कोर्स का रजिस्ट्रेशन करते समय आप अपडेट कर दीजिएगा। कोई डाउट नहीं ना, सारा डाउट क्लियर ना? तो आप चैनल पे नए हो सब्सक्राइब कीजिए। और हाँ प्लीज एक रिक्वेस्ट करेंगे, अगर आपको एग्जाम फॉर्म फिल करना है ना तो पहले वीडियो देख लीजिएगा, उसके बाद एग्जाम फॉर्म फिल करने जाइएगा, मिस्टेक नहीं होगा। गलती वहीं पे होता है जब बच्चे का फॉर्म पेंडिंग में चला जाता या वो सबमिट नहीं होता, फेल्ड हो जाता, उसके बाद बच्चे को ऐसा लगता है उनका एग्जाम फॉर्म हो चुका है और यही बच्चे का एडमिट कार्ड भी नहीं आता। तो गलती नहीं करना है, Chartered Studies के वीडियो को देख के ही एग्जाम फॉर्म फिल करना है। चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब, सब्सक्राइब कर दो। क्या है एग्जाम डेट, कब से एग्जाम फॉर्म फिलिंग ओपन हो रहा है, मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखा है, वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। अगर आपको अभी तक नहीं पता एग्जाम डेट क्या है, एग्जाम फॉर्म डेट क्या है, तो इस टॉपिक पे भी वीडियो बना रखे हैं कि एग्जाम डेट भी आ चुका है, एग्जाम फॉर्म कब से फिलिंग होने वाला है, वो भी चीज मैंने बता रखा है। वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मैं मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में, सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा।